धाई फीट के अजीम मनसूरी नाम तो याधी होगा नहीं याध है तो हम आपको बता देते हैं ये वहीं अजीम मनसूरी हैं जिनका कद छोटा होनी की वजह से पिछले कई सालों से इनकी शादी नहीं हो रही थी इसी वजह से परिशान अजीम मनसूरी जब यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश याधव से मिले थे तो उस वक्त भी उनसे दुलहन खोजने की गुहार लगाई थी और अब उनकी ये तलाश आखिर पूरी हो गई और वो दिन भी आगया जब धाई फीट के अजीम मनसूरी धूम धाम से बारात लेकर निकले अपनी मंगेतर बुश्रा से शादी करने के लिए यूपी के शामली जिले के लिटल स्टार अजीम मनसूरी की शादी की मुराद आखिरकार अब जाकर पूरी हो ही गई बुदवार को धाई फीट के अजीम मनसूरी दूलहा बन कर अपनी बारात लेकर हापुड के लिए रमाना हुए सिर्पर सहरा बांध और शेरवानी पहन कर अजीम मनसूरी अपनी मंगेतर हापुड जिले की बुश्रा से निकाह के लिए बड़े ही धूमधाम से अपनी बारात लेकर निकले वैसे तो शादी की तारीख साथ नवेंबर को तै थी लेकिन भीड की वज़े से शादी में कोई व्यवधान ना हो इसलिए आज यानि बुद्वार को ही अजीम मनसूरी निकाह के लिए बारात लेकर निकल गए बहुत बहुत मेल बाने आप काभी दन्यवाद देला हो पुली बलचादन वालों काभी मीडिया वालों काभी दुल्हन की तरह सजीकार में सवार अजीम मनसूरी शांदार शेर्वानी पहने हुए थी और सिर पर सहरा था ये सहरा उन्हें कितना सुकून भरा एहसास दे रहा होगा ये अजीमनसूरी ही जानते होंगे जिने अपने लिए एक दुलहन खोजने के लिए न जाने कितने पापड बेलने पड़े काफे इंतजार के बाद शादी करने जा रहे अजीमनसूरी के इस निकाह में पीएम मोदी, सीएम योगी और सपाई मुख्या अखिलेश यादव के आने की भी चर्चाएं थी क्योंकि अजीमनसूरी ने खुद बताया था कि वो चाहते हैं कि उनकी शादी में प्रधानमंत्री नरेंद मोदी और उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री, योगी आधितनात और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव शामिल कूँ इसके लिए वो दिल्ली जाकर पियम मोदी को आमंत्रत करेंगे अजीम मंसूरी ने अपनी शादी में वैसे तो कई हाई प्रॉफाइल हस्पियों को बुलानी की बात की थी लेकिन समय से पहले हुई शादी में कोई नेता नहीं आ सका अजी मनसूरी ने बताया कि अखिलेश अपने पिता मुलाहिम के इंतकाल की वजह से नहीं आ सके और पियमोधी के पास समय नहीं था शादे का सपना साकार होने जा रहा है तो अजी मनसूरी इस बात को लेकर जहां बेहत खुश नज़र आए तो वहीं उनके दादा भी अपने पोदे की बारात में शामिल होकर बेहत उत्साहित नज़र आए मैं बहुत खुश हूं जिस सर इस सामने करवादि आगला का लाक लाक शुकर है रही इसका क्या आणि है भीड बारन होगए झसे और अजी वज़े से जा रहे बहूए पहले ही एच्छा कितने आजमी सामिल है बारात मारी बीशक आदे में होगए जी बुशे कर देवा जी अजीम मनसूरी अपनी शादी को लेकर पिछले कही सालों से सोशल मीडिया पर चाय हुए जब ये बात हापूर की रहने वाली बुश्रा को पता चली तो उन्होंने उनसे निकाह की इच्छा जदाए दोनों की सगाई साल 2021 के अप्रेल में ही हो गई थी लेकिन बुश्रा कॉमर्स से ग्राजवेशन कर रही थी इसलिए उन्होंने एक साल बाद शादी करने की बात कही और अब जाकर वो दिन भी आ गया जब अजीम मनसूरी का उनकी मंगेतर बुश्रा से निकाह हो ही गया आपको बता दे अजीम मनसूरी एक कास्मेटिक की दुकान चलाते हैं और उसी से अपना खर्चा निकालते हैं वो केराना में रहने वाले एक परिवार में छे भाई बहनों में सबसे छोटे हैं महराल थाने से लेकर अखिले श्यादव तक से शादी के लिए दुलहन खोजने की गुखार लगा चुके अजीम मनसूरी के निकाह पर आपका क्या कहना है अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं